नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चनल प्रभुधशन करे में पांच जन्वरी बड़ा रविवार करे यह उपाए रविवार को लाल वस्तर पहन इस तरह कर दे सूर्य को जल अरपित समाज से इज़त होगी दोगुनी आईए जान लते हैं इसके बारे में रविवार के दिन सूर्य पूजा का विधान है सूर्य देव को प्रति दिन जल अरपित करने से जहां स्वास्त को लाब होता है वही व्यक्ति को घर परिवार और समाज में मान सम्मान मिलता है इसके साथ ही व्यक्ति को जीवन की हर परिशानियों से मुक्ति मिल जाती है अधिकतर लोग सूरी देव को जल अर्पित करते हैं लेकिन कई बार उनको इसका पूर्णफल प्राप्त नहीं हो पाता यदि सूरी को जल अर्पित करते समय कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो सिग्र ही सुब फल की प्राप्ति हो सकती है सुब सिग्र उठकर स्नान आधिकारियों से निर्मित होकर सूरी देव को जल अर्पित करें जल अर्पित करते समय ओम सूरियाय नमा मंदर का चाप करें जिस दिन सूरिय देव ना दिखाई दें उस दिन पूर्वदिशाय की और मू करके जल अर्पित करें जल अर्पित करते समय सूरिय देव को सीधे ना देखें बलके लोटे से जो जल नीचे गिर रहा हो उसकी धारा से ही सुरी देव के धर्शन करने चाहिए इससे नमगरा के दोश दूर होते हैं और नेत्रों की जोते भी बढ़ती है जल अरपित करने के लिए चांदी, सीसे या स्टील के लोटे का उप्योग करें तांबे की लोटे से जल अरपित करना और भी शुब माना जाता है सुरी देव को जल अरपित करने से पहले लोटे में लाल फूल और चावल डाल दें ऐसा करना बहुती शुब होता है स्वदेव पूर्वदिशा की और मुक करके ही सूर्य देव को जल अरपित करना चाहिए सूर्य को जल देते समय साध बार जल दे इसके साथ सूर्य देव की मंतर का जाप करें तो ये बहुत ही विशेश लावप्रद होता है संबव हो तो लाल वस्त्र धारन कर सूर्य देव को जल अरपित करें ऐसे माननेता है कि ऐसा करने से सूर्य देव अतिशिग्र प्रसंद हो जाते हैं और भक्त की मनुकामनाई पूर्ण कर देते हैं तो दोस्तो ये दि हमारी आज की वीडियो उम्मीद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी जी हाँ दोस्तों मेरे चैनल को ज़ादा से ज़ादा सस्क्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके